नमस्कार, मैं प्रियंका, आप देख रहे हैं online news india. लगेगी आग तो आएँगे घर कई जद में, यहाँ पर सिर्फ मेरा मकान थोड़े ही है। राहत इंदौरी साहब का ये शेर मौजूदा हालातों में तथा कथित मीडिया संस्थानों पर, पत्तलकार मीडिया संस्थानों पर बिल्कुल सटीक बैठता है। जी हाँ, जिस तरीके से ये तथाकथित चैनल नफरती डिबेट, नफरती खबरें चलाने का काम करते हैं, अब इसका असर इनके ही पत्रकारों पर दिखाई देने लगा है। यहाँ बात मैं अमीश देवगन की कर रही हूँ, जो कि अपने चैनल के जरिए तथाकथित नफरती डिबेट, नफरती खबरें लगातार चलाते रहते हैं। चैनल पर हमेशा हिंदू बनाम मुस्लिम चलता रहता है। अब इस नफरत का असर उन्हीं के पत्रकारों पर दिखाई देने लगा है। जी हाँ, यहाँ पर बात न्यूज़ 18 के पत्रकार सौरभ शर्मा की हो रही है, जो कि रात 12 बजे जागरण में चल रहे लाउडस्पीकर को बंद करवाने के लिए जब पुलिस को कॉल करते हैं तो उनको भीड़ मारने का प्रयास करती है। किस तरीके से उनको चारों तरफ से घेर लिया जाता है, पाकिस्तानी करार दिया जाता है और उसके साथ ही मॉब लिंचिंग तक होने की नौबत आ जाती है। हम आपको बताएँगे। इस खबर को ध्यान से अंत तक बने रहिए। हम आपको परत दर परत जानकारी देंगे कि किस तरीके से जो नफरत परोसी जा रही है उसका क्या असर दिखाई दे रहा है उन्हीं के पत्रकारों पर। खबर की शुरुआत न्यूज़ 18 की खबर से करते हैं। इसमें लिखा है कि नोएडा एक्सटेंशन में 12 बजे लाउडस्पीकर बंद करवाने गए पत्रकार पर पुलिस के सामने जानलेवा हमला, मॉब लिंचिंग का प्रयास। तो आपको बता दें कि ये घटना रविवार की है, जबकि न्यूज़ 18 हिंदी के कार्यरत और, और नोएडा एक्सटेंशन की society Oxford Square Supertech ecology में तीन में रहने वाले सौरभ शर्मा देर रात साढ़े ग्यारह बजे के बाद जगराते का गाना बंद करवाने के लिए पुलिस को 112 नंबर पर कॉल करते हैं। खबर में अंदर लिखा है कि जब वो कॉल करते हैं तो पुलिसकर्मी कॉल उठाता है और कहता है कि आप मौके पर पहुंचिए, हम आ रहे हैं। वहां पहुंचने पर क्या होता है, वहां पर पुलिस जगराते के गानों को बंद करने का को कहती है और भीड़ भड़क जाती है। साथ ही जगराते के आयोजक ये कहते हैं कि पुलिस ने उन्हें रात भर लाउड स्पीकर बजाने का आदेश दिया है। इसी के साथ साथ खबर में ये भी लिखा है, सौरभ शर्मा ये भी कहते हैं कि जब वो अनुमति पत्र दिखाने के लिए कहते हैं तब वो राष्ट्र विरोधी, राष्ट्रद्रोही करार दिए जाते हैं, पाकिस्तानी करार दिए जाते हैं। भीड़ ये सब कहती है और उनकी, उनके परिवार के साथ भी अभद्रता करती है, लेकिन पुलिस वहीं खड़ी रहती है। ये कहना है पत्रकार सौरभ शर्मा का। सौरभ शर्मा ये भी कहते हैं, खबर के मुताबिक ये भी है कि उनकी जो रिपोर्ट होती है, जो वो शिकायत करते हैं अगले दिन जाकर, वो सोमवार को जाकर जो वो शिकायत करते हैं उसको भी दर्ज किया नहीं जाता है।
कोशिश करती है और ये कौन करता है? ये बिसरख थाने के पुलिस अधिकारी करते हैं। वो कहते हैं कि जब अधिका वरिष्ठ लोगों से बात कर ली जाएगी, सीसीटीवी फुटेज को खंगाल लिया जाएगा, तभी केस दर्ज होगा, तभी शिकायत दर्ज होगी। इसी पर आज क्या हुआ है? आज ट्वीट आया है पुलिस कमिश्नर का। पुलिस कमिश्नर के ट्वीट में लिखा है, नोएडा के पुलिस कमिश्नर के ट्वीट में लिखा हुआ है कि जागरण में डीजे को धीमा करवाने की कार्रवाई की गई थी, इसी के बाद कॉलर की तरफ से मारपीट की शिकायत की गई है। तो वहीं जागरण आयोजक की तरफ से अभद्र भाषा और शराब पीने का आरोप पत्रकार सौरभ पर लगाया गया है। सीसीटीवी फुटेज जांचा गया है, कुछ स्पष्ट नहीं है, दोनों पक्षों के बयानों के आधार पर जांच की जाएगी। तो ये है पूरा मामला जो कि मैंने आपको बता दिया कि न्यूज़ 18 का पत्रकार जब रात 12 बजे जाता है जागरण का लाउड स्पीकर बंद करवाने के लिए कॉल करता है पुलिस को, तो पुलिस वहां पर आती है, धीमा करने को कहती है। फिर उसके बाद जब क्या बवाल खड़ा हो जाता है कि उस पत्रकार को ही राष्ट्र विरोधी, देशद्रोही करार दिया जाता है और मॉब लिंचिंग तक की नौबत आ जाती है। पुलिस टाला मटोली करती है। ये कहना है सौरभ शर्मा का कि उनका केस नहीं दर्ज करती है और उसके बाद क्या कुछ होता है वो हम आपको बता चुके हैं। बता दें कि इस पूरी खबर को लेकर विनोद कापरी ने भी ट्वीट किया है। उन्होंने लिखा कि न्यूज़ 18 के सौरभ शर्मा मॉब लिंचिंग से बचे, सौरभ शर्मा की पत्नी से अभद्र शर्मा का बच्चा यातना में, सौरभ शर्मा को राष्ट्र विरोधी पाकिस्तानी कहा। बार बार सौरभ शर्मा लिखना इसलिए ज़रूरी है कि उनके चैनल के घिनौने एंकर हिंसक हिंदुओं की विकृत भीड़ तैयार कर चुके हैं जो अब कुछ नहीं देखती। कहा जाता है कि जो भीड़ होती है वो कुछ नहीं देखती और वो ही अब साबित होता हुआ भी दिखाई दे रहा है। इसके साथ ही आपको अगला ट्वीट दिखा देते हैं। ये पत्रकार नवीन कुमार करते हैं। वो लिखते हैं कि नोएडा एक्सटेंशन के इको विलेज में नेटवर्क 18 के एक सीनियर पत्रकार पर लाउडस्पीकर बजाने वाले जगरातियों ने हमला किया है। उनकी पत्नी को घर में घुसकर कपड़े फाड़ देने की धमकी दी है। छह साल का उनका बच्चा दहशत में है। पुलिस तमाशा देखती रही। गुंडों ने थाने में पुलिस वालों के सामने धमकाया। तो ये खबर है कि पुलिस के सामने धमकाया जा रहा है, पुलिस के सामने मारने की कोशिश की जा रही है, पुलिस के सामने पत्नी को धमकाया जा रहा है, पुलिस के सामने बच्चे को धमकाया जा रहा है, लेकिन पुलिस हाथ पर हाथ धरे बैठी है, पुलिस केस तक नहीं दर्ज करती है, ये खबर में लिखा हुआ है। और इसी के साथ साथ क्या कुछ होता है एक पत्रकार के साथ, उस पत्रकार के साथ जो कि रा-, लगातार राष्ट्रवाद के गान गाने वाले चैनल में काम करता है, आप देख सकते हैं। दूसरे, अ, दूसरे पत्र बता दें, ये जो खबर जब से सामने आई है तो दूसरे जो पत्रकार हैं, कई पत्रकार आवाज़ उठा रहे हैं सौरभ शर्मा के लिए, लेकिन उनके चैनल के किसी भी पत्रकार का, चाहे वो अमीश, अमीश देवगन हो, अमन चोपड़ा हो, बड़े-बड़े एंकरों का, एंकराओं का किसी तरह का कोई ट्वीट सामने नहीं आया है।
उन्होंने आवाज़ तो उठाई है, लेकिन क्या आवाज़ उठाई है वो भी बता देते हैं। इनके भाई अमन चोपड़ा जो कि अभी अभी जी का रा, राष्ट्रवाद छोड़ के न्यूज़ एटीन में शामिल हुए हैं, उन्होंने लिखा है, उन्होंने क्या लिखा है, वो लिखते हैं कि कभी सुना है हिंदू मोहल्ला, हिंदू गली, हिंदू मोहल्ले में पत्थरबाजी, हिंदू गली में उकसाने पर हमला, नहीं सुना। तो ये मुस्लिम मोहल्ला या मुस्लिम गली क्यों? देश सेक्युलर मोहल्ला मुस्लिम क्यों? मुस्लिम मोहल्ले में भारतीयों का जाना वर्जित है। ये उनके, उनका टॉपिक है, खबर का, उनकी जो डिबेट है उसका टॉपिक है, इस पर वो देश नहीं झुकने देंगे। आठ बजे वो प्रोग्राम करेंगे न्यूज़ एटीन पर। ये खबर चलाई जाती है। इस तरह की खबरों का क्या असर हो रहा है उन्हीं के पत्रकार पर, आप इस खबर से अंदाजा लगा सकते हैं। बता दें कि ये जो ट्वीट किया है अमन चोपड़ा ने, इस पर पत्रकार अतुल चौरसिया ने बिल्कुल सटीक जवाब दिया है। सुनिएगा। हे मानसिक अष्टावक्र, कभी सुना है दलित बस्ती, दलित महिला से बलात्कार, दलित बस्ती में आगजनी, सवर्णों के मोहल्ले में दूल्हे को घोड़ी से उतारा, नहीं सुना होगा। ये सब हिंदू करते हैं। इनकी हेडिंग तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इस तरह के लगातार अमीश देवगन हो, अमन चोपड़ा हो, न्यूज़ 18 के प्रोग्राम लगातार ऐसे भाषण, ऐसी नफरती बोल और ऐसी नफरती खबरें हिंदू बनाम मुस्लिम करना किया जाता है। ऐसी खबरें जो तथाकथित नफरत फैलाने का काम करती है, उसकी उसी नफरत का असर अब सब जगह दिखाई देता है, चाहे वो फिर पत्रकार हो, फिर चाहे वो महिला हो, फिर चाहे वो भगवा धारक हो। इस तरह की खबरें लगातार आम हो चुकी हैं। इनकी हेडिंग क्या होती है, इनकी हेडिंग से भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस तरीके की खबरें परोसी जाती हैं। अमीश देवगन के प्रोग्राम का थंबनेल देखिए, इसमें लिखा है, बुर्का जो उठा तो बवाल मच जाएगा, हिंदुत्व पर वार मुगलों से प्यार, लाउड स्पीकर से खुश होता है ऊपर वाला। तो इस तरीके की खबरें चलाई जाती हैं। अब ऊपर वाला खुश होता है या फिर नहीं होता है ये तो नहीं पता, लेकिन आप ही के चैनल का सीनियर पत्रकार तो बिल्कुल खुश नहीं होता है। इस पूरी खबर पर आपका क्या कहना है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, पसंद आई हो तो लाइक करें, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, इसके साथ साथ ही बेल आइकन दबाएं ताकि हर खबर की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।